सबसे पहले बता दू आने वाला है, जो कन्फर्म्ड है, ओपो फाइंड X2 सीरीज, इसमें ओपो फाइंड X2 भी है एंड X2 प्रो भी है, X2 कन्फर्म्ड है, X2 प्रो भी साथ में आएगा या नहीं यह पता नहीं है, पट स्पेसिफिकेशन अगर आपको बताऊं तो आपको आएगे, बट इस कमिंग इन जून, और हां दोस्तों, ऐसी भी खबरे आ रही है कि अपो का ही रेनो 4 सीरीज, अपो रेनो 4, यह जो सीरीज है, इसका कोई फोन भी जून में लाँच हो सकता है, याद रखिये, देरिस अपैंट अप लाँचे, पिछले दो तीन महीने से कु इन जून, उतना ही नहीं दोस्तों, सामसंग की तरफ से भी कहा जा रहा है कि M31S and A51S, यह जो मिड रेंज के, बजट रेंज और मिड रेंज के फोन हैं, यह भी आ सकते हैं, बट M01, M11 is confirmed, A51, A51 and M31S, I am not too sure, दोस्तों, वीवो की तरफ से, वीवो V19 तो लाँच हो गया है, उसका जो बड़ा भाई है, वीवो V19 Pro, यह लाँच होने के चांसिस है, और इसमें Qualcomm Snapdragon 730 processor और जैसे V series के फोन होते हैं, जनरी camera जबरदस होता है, तो V19 Pro भी लाँच हो सकता है, टेकिट विद पिंच आफ सॉल, बिकूस वी आर नोट शूर, लेकिन बताना मेरा काम है, यह म Z1 चाइना में लाँच हो गया है, and might happen that Z1 will come in India, याद रखिये, Diamond City 1000 Plus इस प्रोसेसर पे है, जबरदस स्पेसिफिकेशन के साथ आता है, and it is extremely value for money smartphone, अब आएगा या नहीं पता नहीं है, but sure, iQoo ने पहला phone लाँच कर दिया, and it's time that they launch their second phone, क्या कहते हो, वेसे दोस्तों हमारा अगर upcoming का वीडियो आपको अच्छा लगता है, like करना बिल्कुल मत भूलिएगा, और दोस्तों यह जो अगला phone है, मुझे लगा था नहीं launch होगा, पर अगर Honor 9X Pro आ सकता है, without GMS, Google Mobile Service, वो HMS के साथ आ है, उसका भी unboxing किया हुआ है, अगर नहीं देखा है, तो ज़रूर देख P40, यह सीरीज में से एक नाई एक phone launch हो सकता है, जून में, इंडिया में, it is high time, Huawei की तरफ से हमने बिल्कुल भी कोई phone नहीं देखा है, अगर वो ले रहे हैं, यह रिस्क ले रहे हैं, तो शायद Huawei P40 के साथ ले सकते हैं, याद रखिये, P40 is known for camera, and it is number one, जी हाँ, it is one of the top three cameras, smartphones in the world, तो इधर आएगा तो शायद लोग ले लेंगे, camera की वह से, और दोस्तों, एक brand जो रुका हुआ है, पिछले 6-8 महिनों से, और आप लोग मुझ से पूछ रहे हो, कब कुछ होने वाला है, इनकी तरफ से, कोई launch कब होने वाला है, and finally ऐसे लग रहा है, कि हो जाएगा, मैं बात कर रहा हूँ, Asus के बारे में, जी हां, हम तो सोच रहे थे कि June में Asus Zenfone, sorry, Asus ROG3, जी हां, ROG3 यह जो phone है, flagship level का gaming phone, ROG2 का successor, वो launch हो जाएगा, वो तो आएगा ही, लेकिन listing websites पे, certification websites पे, Zenfone 7 भी दिखरा है, इसका मतलब that may also come, ROG3 I am pretty sure कि आजाएगा June end तक, but Asus Zenfone 7, या तो June में आएगा, या फिर July, August में आ सकता है, that is what we are thinking right now, I am sure about ROG3, not so about Zenfone 7, दोस्तों और एक phone जो लग रहा था, launch होगा, May में ही, April में में ही, and OnePlus 8, OnePlus 8 Pro के साथ launch हो जाएगा, नहीं हुआ, मैं बात कर रहा हूँ, OnePlus 8 Lite की, या फिर OnePlus Z, I don't know, उसका नाम क्या है, अभी भी बहुत सारे rumors ही चलते हैं, लेकिन continuously rumors आ रहे हैं, और इतने सारे, continuously rumors आ रहे हैं, इसका मतलब OnePlus Z might be the reality in June, या, June end तक आ जाए, या फिर July भी हो जाए, क्योंकि ऐसे कहा जा रहा है कि July end के पहले आने वाला है, so it might be June, lockdown पे depend करता है, अगर lockdown और भी extended होता है, तो शायद वो July में आ जाएगा, but OnePlus 8 Lite या फिर OnePlus Z is coming, चलिए दोस्तों, बात करते हैं, अब Realme के बारे में, and, मतलब, जितना मैंने research वागेरे किया, उसके हिसाफ से, तो 4-5 अलग-अलग phones आ सकते हैं, Realme की तरफ से, इसमें से, एक या तो नहीं आएं, लेकिन, एक शूर है, Realme X3 Super Zoom, या फिर Realme X3 ये आएंगे, जी हा, this is nearly 99.99% confirmed, in fact, बहुत सारे फिलर्स भी आ गए हैं, ब्रैंड की तरफ से, बहुत सारे फोटोस भी आ गए हैं, Super Zoom के, जी हा, Galaxy के वगेरे फोटोस दिखा दिये, so, it is going to come in June, mid-June तक आएगा, मेरे हिसाब से, but, there is one more phone, जी हा, उनके वेबसाइट के उपर X50M, ये जो phone था, ये लिस्ट हो गया था, और, we are not sure about specifications, ये लेकिन ये X50 Lite हो सकता है, जिसका नाम है Realme X50M, अब ये अगर इंडिया वेबसाइट के उपर लिस्ट हो गया है, इसका मतलब there are chances, I don't know whether it will launch in June और July, लेकिन आने वाला जरूर है, that's for sure, और हाँ दोस्तों, Realme की तरफ से ही, इनका X50 का Player Edition चाइना में लांच हो गया है, now, ऐसे कहा जा रहा है, कि ये इंडिया में जब आएगा, रिब्रैंड हो के आएगा, इसका जो नाम होगा, वो होगा, Realme X3 Pro, again, it might be possible that it might be launched in June और July, but it is coming for sure, जिया, ये Realme X2 Pro का successor होने वाला है, and Realme X3 Pro, या फिर Realme X50 Player Edition, I'm looking forward to it. ये Realme X3 Pro का क्या हो गया, I really don't know, I mean, हम April से बात कर रहे हैं, शायद March से बात कर रहे हैं, फिछले तीन महिनों से अभी तक नहीं आया है, so I'm not sure whether ये महिने आएगा भी या नहीं आएगा, किस नाम से आने वाला है, 5G होगा, 4G होगा, चाइना का वीरेंट होगा, I am not sure, but one thing is sure कि Redmi K30 Pro या फिर Poco किसी नाम से कुछ ना कुछ तो जरूर आने वाला है, Redmi की तरफ से, at a flagship level. And finally, दोस्तो, Poco M2 Pro, इसका Bluetooth certification, Wi-Fi certification ये सब certification हो गया है, so very much possible कि आजाए, and याद रखिये, Poco, सिर्फ Poco F2 के बारे में नहीं है, दूसरे भी phones ये लोग launch करने वाले हैं, in fact, Poco की तरफ से, दूसरे प्रोड़क्स भी जैसे TWS वागेरे भी launch होने वाले है, and possibility is that Poco M2 Pro might launch in June, अ हमारे sources से पता करने कोशिश करते हैं, कभी-कभी successful हो जाते हैं, कभी-कभी हमें नहीं नहीं पता चलता है, so, yes, it might be possible that Poco M2 Pro might come, yeah, बहुचार होने वाली है, बहुचार होने वाली है, फोन की जून में, at least I am hoping so, I am crossing my fingers, and you should too, yeah.